नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं हमारी आज की कुछ खास खबरें। महाराष्ट्र कैबिनेट ने की राज्यपाल द्वारा मनोनीत MLC के लिए उद्धव के नाम की सिफारिश। महाराष्ट्र कैबिनेट में विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाने वाले MLC के दो खाली सीटों में से एक के लिए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के नाम की सिफारिश की गई है। राज्य के मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि कोरोना वायरस संकट के कारण MLC चुनाव नहीं हो सकते, इसीलिए संवैधानिक संकट से बचने के लिए ऐसा किया गया है। बता दें कि सीएम बनने के 6 महीने के भीतर ही MLA या MLC बनना अनिवार्य है। छत्तीसगढ़ में विधायक भीमा मडावी हत्याकांड मामले में 2 आरोपी गिरफ्तार। छत्तीसगढ़ में विधायक भीमा मडावी हत्याकांड में शामिल 2 लोगों को NIA ने बुधवार को गिरफ्तार कर उन्हें NIA के विशेष अदालत के समक्ष पेश किया। दरअसल 9 अप्रैल 2019 को दंतेवाड़ा के तात्कालिक बीजेपी विधायक भीमा मडावी व उनके 4 सुरक्षा बलों की IED blast कर हत्या कर दी गई थी। शुरुआती जांच में CPI Maoist का नाम आ रहा है। दिल्ली में घर से बाहर निकलने पर फेस मास्क पहनना अनिवार्य। सीएम दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बताया है कि फेस मास्क पहनने से कोरोना वायरस संक्रमण को काफी हद तक रोका जा सकता है। इसीलिए अब घर से बाहर निकलने वाले सभी व्यक्तियों के लिए फेस मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। क्लॉथ मास्क भी पहन सकते हैं। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा, इसका उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखें और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।